तारे सितारे एवं ग्रह नक्षत्र बदलते हैं अपनी चाल और AstroGuru Ji बताते हैं आपकी जन्म राशि का हाल। मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 3 नवंबर 2024 रविवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज शुभ ग्रहों की दृष्टि व चंद्रबल के प्रभाव से आज 12 में से 5 राशि वालों को भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा। इन 5 राशि वालों में आज है वृषभ, मिथुन, कन्या, वृश्चिक और मकर राशि वाले लोग। वहीं अन्य राशि वालों के अनुसार आज का दिन सामान्य रहेगा। तो मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियाँ हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो आज कार्तिक मास शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि है, रविवार का दिन है। आज दिन की शुरुआत अनुराधा नक्षत्र से होगी और वृश्चिक राशि में चंद्रमा का संचरण होगा। आज सूर्योदय प्रातःकाल छः बज के चौंतीस मिनट पर होगा और सूर्यास्त शाम के पाँच बज के चौंतीस मिनट पर होगा। आज राहु काल सायंकाल चार बज के ग्यारह मिनट से आरंभ होकर के शाम के छः बज के चौंतीस मिनट तक राहु काल रहेगा। तो आज राहु काल के दौरान आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य शुरू नहीं करें। इस समय अवधि में किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करने से भी बचें। आज दिशा शूल रहेगा पश्चिम दिशा में, तो आज के दिन आप पश्चिम दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ नहीं करें। पश्चिम दिशा की यात्रा से भी आप बचें। यदि यात्रा करना आज आपके लिए अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता की श्रद्धापूर्वक पूजा आराधना करके या इष्ट देवता के नाम मंत्रों का अधिक से अधिक संख्या में जाप करके यात्रा आप कर सकते हैं। और आज का सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा प्रातःकाल ग्यारह बज के बयालीस मिनट से आरंभ होकर के दोपहर बारह बज के छब्बीस मिनट तक सर्वश्रेष्ठ व शुभ मुहूर्त रहेगा। इस मुहूर्त में आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तु की खरीदारी आप करना चाहते हैं तो इस मुहूर्त में आप कर सकते हैं। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको सफलता पाने के लिए अपनी राशि के अनुसार क्या खास उपाय करना चाहिए। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज अपने संपर्कों के माध्यम से कुछ विशेष जानकारी आपको मिलेगी। जो काम पिछले काफ़ी समय से रुके हुए थे या अटके हुए थे वह भी आज अन्य अल्प प्रयास से सफल हो पाएंगे और अध्ययनरत युवाओं को अपने फ्यूचर से संबंधित चल रही समस्या का हल मिलेगा। वर्तमान समय अनुसार प्रैक्टिकल बने रहना, सफल होने के लिए थोड़ा स्वार्थी होना आपके लिए ज़रूरी रहेगा। कारोबार बढ़ाने को लेकर किसी भी योजना पर काम करने के लिए दिन काफ़ी अनुकूल है। आज आपका भाग्यशाली अंक 1 है। शुभ रंग आपका सफ़ेद रंग है। आज आपको भाग्य का साथ 86% प्राप्त होगा।
आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्य भगवान की पूजा करें। ओम आदित्याय नमः इस मंत्र का जाप करें। दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से है। पारिवारिक व्यवस्था के लिए किए गए प्रयास आपके बेहतर व सफल रहेंगे। प्रॉपर्टी या किसी अन्य मुद्दे को लेकर जो गलतफहमियां चल रही थी, आज वह किसी की मध्यस्थता से दूर होगी। आप तनाव मुक्त होकर अन्य गतिविधियों पर ध्यान दे पाएंगे और आज शाम को कोई मनोरंजक प्रोग्राम आपका बन सकता है। घर के वरिष्ठ और अनुभवी व्यक्तियों की सलाह आपके लिए काफ़ी फायदेमंद साबित होगी। व्यवसाय में कार्य संबंधी कुछ नीतियों में बदलाव लाने की आवश्यकता है, उससे आपको फायदा होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक सात है। शुभ रंग आपका हरा रंग है। आज आपको भाग्य का साथ पिचासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्य भगवान की पूजा करें। ओम घृणी सूर्याय नमः इस मंत्र का जाप करें। दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से है। आज का दिन आपके लिए अनुकूल है। अपनी क्षमता और योग्यताओं का भरपूर उपयोग कर पाएंगे। निश्चित ही आपको उचित परिणाम भी इसके मिलेंगे। प्रॉपर्टी आदि से संबंधित कोई अटका हुआ सरकारी कार्य आज आपका बन सकेगा। संतान की ओर से उत्तम समाचार आपको मिलेंगे और मन में कुछ नकारात्मक आए तो कुछ समय प्रकृति के साथ मेडिटेशन में समय व्यतीत करें। कारोबार में कोई खास डील होने की संभावना है। आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। आज आपको भाग्य का साथ तिरासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्य भगवान की पूजा करें। ओम भास्कराय नमः इस मंत्र का जाप करें। दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से है। कर्क राशि के लोगों के लिए उत्तम समय है। ग्रह योग आपके लिए अनुकूल है। किसी खास व्यक्ति से मुलाकात और वार्तालाप के द्वारा आपको अपनी योजनाएं क्रियान्वित करने में काफ़ी मदद मिलेगी और आप अपना आत्मविश्वास और मनोबल बना करके रख पाएंगे। विद्यार्थी वर्ग, युवा वर्ग अपने लक्ष्य के प्रति सजग रहेंगे और अपनी दैनिक गतिविधियों को सहज तरीके से करते जाएंगे। आपको ज़्यादा सफलता की प्राप्ति होगी। बिजनेस में नए ऑफर या अवसर आपको मिलेंगे। आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है। शुभ रंग आपका आसमानी रंग है। आज आपको भाग्य का साथ छियासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्य भगवान की पूजा करें। ओम दिवाकराय नमः इस मंत्र का जाप करें। दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से है।
आपने अपनी मेहनत के द्वारा परिस्थितियों को काफ़ी हद तक आपके अपने अनुकूल बना लिया है। आज आपको इसी मेहनत के उचित परिणाम भी मिलने वाले हैं। आपके विरोधी परास्त होंगे। युवाओं को अपनी कोई प्लानिंग को क्रियान्वित करने में वरिष्ठ लोगों का पूर्ण सहयोग मिलेगा। सफलताएं जल्दी प्राप्त करने की कामना की वजह से किसी अनुचित कार्य को करने की आज नहीं सोचें। आज व्यावसायिक गतिविधियों पर गंभीरता से काम करना आपके लिए बेहतर होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका क्रीम रंग है। आज आपको भाग्य का साथ इक्यासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्य भगवान को अर्घ्य चढ़ावें। ओम घृणी सूर्याय नमः इस मंत्र का जाप करें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से है। कुछ समय अपनी रुचिपूर्ण गतिविधियों में व्यतीत करने से आपको रोजमर्रा के तनाव से राहत मिलेगी और आप में आत्मविश्वास और ऊर्जा के साथ अपनी नई कार्य प्रणाली में जुट जाएंगे। प्रॉपर्टी से जुड़े किसी मामले में आज सफलता आपको मिलने वाली है और आपकी जरा सी लापरवाही आपके लिए नुकसान का कारण भी आज बन सकती है, सतर्क रहें। आज व्यावसायिक दृष्टिकोण से समय बहुत ही अनुकूल रहेगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका बादामी रंग है। आज आपको भाग्य का साथ पिचासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्य भगवान को तांबे के पात्र से अर्घ्य चढ़ावें। आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से है। आज आपका कोई विशेष कार्य हल होने वाला है। फाइनेंस संबंधित कार्यों में आपके प्रयास के सकारात्मक परिणाम आपको मिलेंगे। किसी अनुभवी व धार्मिक प्रवृत्ति के व्यक्ति के साथ कुछ समय व्यतीत करने का अवसर आपको मिलेगा। इससे आपका दृष्टिकोण सकारात्मक रहेगा और घर की कोई महंगी वस्तु खराब हो जाने से खर्च आपका बढ़ सकता है। कारोबार में कोई भी डील फाइनल करते समय या लेन देन करते समय बहुत ही सावधानी रखने की आवश्यकता है। आज आपका भाग्यशाली अंक छः है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। आज आपको भाग्य का साथ इक्यासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्य भगवान को तांबे के पात्र से तीन बार अर्घ्य देवें। ओम घृणी सूर्याय नमः इस मंत्र का जाप करें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से है। अपनी किसी योजना को क्रियान्वित करने का उत्तम समय है और घर के वरिष्ठ सदस्यों के सानिध्य में आप कोई खास निर्णय ले पाएंगे। युवा वर्ग भी कोई महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल करने में अपनी पूरी मेहनत लगाएंगे और सफल भी रहेंगे। प्रैक्टिकल बने रहें तथा अपने निर्णय पर सर्वोपरि अपने निर्णय बनाए रखें। आज व्यावसायिक गतिविधियां आपकी व्यवस्थित चलेगी। आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। आज आपको भाग्य का साथ बयासी प्रतिशत प्राप्त होगा।
आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्य भगवान को तांबे के पात्र से तीन बार अर्घ्य देवें। ओम भास्कराय नमः इस मंत्र का जाप करें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से है। आज परिस्थितियों में सकारात्मक बदलाव होगा और कई अच्छे अवसर आपको मिल पाएंगे। कुछ नया सीखने में भी आप समय व्यतीत करेंगे और यही अनुभव आगे व्यावहारिक जीवन में आपके बहुत काम आने वाला है। सुखद दिन आपका व्यतीत होगा। युवाओं को अपने किसी प्रयास को लेकर सफलता मिलने वाली है और भाइयों के साथ तालमेल कुछ कमज़ोर आज हो सकता है, इसलिए छोटी मोटी बातों को इग्नोर अवश्य करें। व्यवसाय से संबंधित छोटी से छोटी बारीकियों का गंभीरता से मूल्यांकन करें, आपको फायदा मिलेगा। आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है। शुभ रंग आपका आसमानी रंग है। आज आपको भाग्य का साथ चौरासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्य नारायण भगवान को तीन बार तांबे के पात्र से अर्घ्य देवें। ओम दिवाकराय नमः इस मंत्र का जाप करें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। कोई भी विपरीत परिस्थिति बनने पर घबराने के बजाय डट कर के उसका सामना करने से अनुकूलता आपको मिलेगी और अपने उसूलों और सिद्धांतों के अनुसार कार्य करें। समाज में आपका मान सम्मान बना रहेगा। परिवार के साथ किसी धार्मिक गतिविधि में सुकून भरा समय व्यतीत कर पाएंगे और किसी की सहायता करने का वादा करने से पहले अपने सामर्थ्य का ध्यान अवश्य रखें। कारोबारी गतिविधियों में अत्यधिक व्यस्तता आज आपकी बनी रहेगी। आज आपका भाग्यशाली अंक सात है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। आज आपको भाग्य का साथ छियासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है, प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्य भगवान को अर्घ्य चढ़ावें। ओम आदित्याय नमः इस मंत्र का जाप करें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से है। आज दिन भर अत्यधिक व्यस्तता आपको थका सकती है, परंतु सफलता भी आपको अवश्य प्राप्त होगी। अचानक ही किसी नज़दीकी मित्र या संबंधी से मुलाकात तनाव भरे माहौल में सुकून भरेगी। आप अपनी थकान भूल जाएंगे और आपके कोई प्रतिद्वंदी जलन की भावना से आपके लिए मुश्किलें पैदा करने की कोशिश करेंगे, इसलिए सतर्क अवश्य रहें। और व्यावसायिक कार्यप्रणाली में नवीनीकरण अथवा बदलाव संबंधी निर्णय आपके का, काफ़ी कामयाब रहेंगे। आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका ऑरेंज रंग है। आज आपको भाग्य का साथ चौरासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है, प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्य भगवान को तांबे के पात्र से तीन बार अर्घ्य देवें। ओम घृणी सूर्याय नमः इस मंत्र का जाप करें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा।
अनुभवी लोगों का सानिध्य करने का अवसर आपको मिलेगा। उत्तम जानकारियां भी आपको मिलेगी। इस समय किसी भी कार्य को जल्दबाजी के बजाय सहज तरीके से करने का प्रयत्न करें तो ज़्यादा अनुकूल परिणाम उसके मिलेंगे। कुछ समय आध्यात्मिक गतिविधियों में समय व्यतीत करने से मन को सुकून मिलेगा। वर्तमान परिस्थितियों की वजह से भावुकता की बजाय व्यावहारिक रहना आपके लिए ज़रूरी रहेगा। कारोबारी गतिविधियों में सुधार आएगा। कोई नया ऑर्डर या काम आपको मिल सकेगा। आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। आज आपको भाग्य का साथ इक्यासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्य भगवान को तांबे के पात्र से तीन बार अर्घ्य देवें। ओम दिवाकराय नमः इस मंत्र का जाप करें। दिन आपका शुभ रहेगा। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।